हेलो फ्रेंड्स, मैं सचिन स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel MDK education पर। और इस वीडियो में आपको करवाऊंगा Navy SSR का official_paper का सॉल्यूशन। जी हाँ, Indian navy की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर Navy SSR का जो ऑफिशियल मॉक टेस्ट डाला गया है उसका सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में करवाऊंगा। और किस सेक्शन का करवाऊंगा वो करवाने वाला हूं मैं जनरल नॉलेज का, यानी कि GK का आपको सॉल्यूशन यहाँ पर मिलेगा। उससे पहले मैं आपको एक बार इसका पैटर्न बता देता हूँ। जैसा कि आपको पता है इस बार Navy SSR और डबल ए का एग्जाम कंबाइन होने जा रहा है। दोनों के लिए कॉमन एग्जामिनेशन होगा। पहले क्या होता था, डबल ए का ऑनलाइन एग्जाम शुरू होना हो गया था और एसआर का ऑफलाइन ही होता था, लेकिन इस बार दोनों के दोनों एग्जाम एक साथ होंगे, यानी कॉमन एग्जाम होगा दोनों के लिए। एसआर के लिए अलग और डबल ए के लिए अलग, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, एक ही दोनों का एग्जाम होगा। फिर उनके नंबर के बेस पे आपको भेजा जाएगा या तो एसआर में या फिर डबल ए में, ऐसे कुछ क्राइटेरिया बनेगा, फिर उसके हिसाब से होगा। दोनों का एग्जाम एक ही होना है। उसका पैटर्न क्या होगा ये देख लीजिए आप। उसमें कुल आपके सौ क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड मार्क्स के होंगे। पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग होगी आपकी, जीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी गलत आंसर के लिए आपके इतने नंबर यहाँ से कट जाएंगे। तो और एक जो मेन इंपॉर्टेंट बात है, जो इसका टाइम है वो है एक घंटा, यानी कि साठ मिनट में आपको सौ क्वेश्चंस करने होंगे, जो कि बहुत ही कम टाइम है। तो इसके लिए आप अभी से प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। जितने ज़्यादा आप मॉक टेस्ट लगा सको उतना मॉक टेस्ट लगाया करो, जिससे कि आपकी जो एफिशिएंसी है, टाइम एफिशिएंसी, उसमें काफ़ी सुधार आ सके और आपको टाइम मैनेजमेंट करने का अच्छे से लिखा जाए। तो आप जितने ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, मॉक टेस्ट लगाइए। और उसमें कुल सौ प्रश्न होंगे और उनमें आपके चार पार्ट्स में क्वेश्चन डिवाइड होंगे। चार पार्ट्स कौन कौन से होंगे, हर सेक्शन में आपके पच्चीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको। सबसे पहले इंग्लिश का सेक्शन होगा, उसमें पच्चीस क्वेश्चंस। फिर मैथ्स का सेक्शन होगा, सॉरी मैथ्स नहीं साइंस का सेक्शन होगा, जिसे मैं साइंस ही बोलूँगा। उसमें बेसिकली फिजिक्स सबसे ज़्यादा होती है और एक आध क्वेश्चन आपके केमिस्ट्री और बायोलॉजी से भी देखने को मिलेंगे। उसके बाद होगा आपका मैथ्स, मैथ्स जो कि प्लस वन और प्लस टू का पोर्शन होगा, उसमें सारा मैथ्स का कवर, उसका आपका मैथ्स आएगा प्लस वन और प्लस टू का पच्चीस क्वेश्चन उसके होंगे। और लास्ट में जो पच्चीस क्वेश्चन होंगे वो होंगे GK से, जनरल नॉलेज से, जिसमें कि आपको सात आठ क्वेश्चन रीजनिंग के देखने को मिलेंगे, बाकी के सभी क्वेश्चन GK और करंट अफेयर्स से होंगे। तो फ्रेंड्स, क्या आपने मुझे Unacademy पर फॉलो किया है? अगर नहीं किया है तो अभी मुझे Unacademy पर फॉलो करें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे से कोर्सेज देखने को मिलेंगे। एक कोर्स मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ आपका करेंसी और कैपिटल से लेकर, करेंसी और कैपिटल की मैंने अच्छी अच्छी बहुत ट्रिक के माध्यम से वहाँ पर आपको याद करवाने की कोशिश की है, तो वो आप ज़रूर देखना। पूरा कोर्स है जिसमें कि पाँच लेसन आपके डाले गए हैं, लिंक, लिंक नीचे उसके डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको। चलिए मैं अब आपको करवाता हूँ सॉल्यूशन आपके जनरल नॉलेज वाले पार्ट का, जिसमें कि आपके 25 क्वेश्चंस होंगे जनरल नॉलेज जो कि सेक्शन डी में है। तो देखिए उस इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है नॉन वर्बल रीजनिंग से, उस आकृति को पहचानें जो दिए गए पद्धति को पूरा करे। इसमें हमें जो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स, यहाँ पे ब्लैंक दिया गया इस आकृति में, इस ब्लैंक वाली जगह कौन सी आकृति आएगी ये फिल करनी है। तो ये क्वेश्चंस होते हैं, जितना हम प्रैक्टिस करते हैं हमारी दिमाग की पावर कितनी होती है सोचने के, उनके ऊपर डिपेंड करते हैं। तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आप इन क्वेश्चंस की नॉन वर्बल रीजनिंग की, उतनी आपकी ज़्यादा अच्छी रीजनिंग हो जाएगी नॉन वर्बल।
तो देखिए इसमें क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, जैसे कि जो राइट वाले दोनों कॉर्नर हैं, राइट में जो है ऊपर और नीचे दोनों में बिल्कुल सेम है, सिमेट्रिकल हो रहा है। ऐसे ही जो लेफ्ट में आपके ये होंगे, इसमें भी जो दोनों ये कॉर्नर है, दोनों बॉक्सेस हैं, इनमें सिमेट्रिकल पैटर्न जो फॉलो होगा। तो इनमें जो सिमेट्रिकल पैटर्न फॉलो होगा, यानी कि अगर आप, मैं आपसे सीधे शब्दों में बात करूं तो क्या होगा कि जो ये ऊपर वाला डिब्बा आपका, इसमें इसकी अगर आपको वाटर इमेज जो होगी ना, वही इसका आंसर होगा। इसकी जो वाटर इमेज हो जाएगी वही इस क्वेश्चन का आंसर होगा, और वो होगा ऑप्शन टू। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगर मैं क्वेश्चन टू की बात करूं तो क्वेश्चन टू भी आपका नॉन वर्बल रीजनिंग से ही है, और इसमें भी आपको जो एक खाली बॉक्स दे रखा है इसमें बतानी है कि कौन सी आकृति आएगी, कौन सा फिगर आएगा। तो इसमें क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है एक बार देख लीजिए, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ यहाँ पे। इसमें देखिए जो आपके सेंटर, जो यहाँ पे सेंटर है, सेंटर के साथ में जो ये बने होते हैं यहाँ पे चतुर्भुज होते हैं, सेंटर के साथ में इनकी भुजाएं छोटी होती हैं। एक बार दोबारा दिखा देता हूँ मैं हाईलाइट करके, सेंटर है ये, और सेंटर के साथ में जो भुजाएं होती हैं ये छोटी होती हैं और बाद में फिर ये बड़ी होती चली जाती हैं। ऐसे आपको देखना है कि इन आकृतियों में से कौन सी आकृति है जिसकी सेंटर के पास भुजाएं छोटी हैं। तो ये हो गया सेंटर आपका यहाँ, सॉरी ये नहीं, ये वाला सेंटर हो जाएगा, क्योंकि ये आकृति जब उठ के यहाँ पे आएगी तो सेंटर ये वाला हो जाएगा सभी का। तो सेंटर के पास किसमें भुजाएं छोटी हैं, पहले में भुजाएं छोटी हैं, दूसरे में बड़ी हैं, तो ये तो यहाँ पे इसका गलत आंसर हो गया। तीसरे में भी छोटी हैं, ये भी हो सकता है, और फोर्थ तो यहाँ पे बिल्कुल ही अलग हो गया, फोर्थ तो आएगा ही नहीं। तो आपको पहले और तीसरे में से चूज़ करना है कि राइट आंसर क्या होगा। आप देख लीजिए पहले और तीसरे में कैसे चूज़ करेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि सभी कॉर्नर में जो ये कॉर्नर है, इसके जो सामने वाला कॉर्नर है, इसमें जो ये साइड में ये लगे हुए हैं तो ये बिल्कुल स्ट्रेट लगे हुए हैं, जबकि तीसरे में आप देख रहे हो यहाँ पे कर्व है, ये कर्व टाइप में लगे हुए हैं, और इसीलिए तीसरा भी यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन, यहाँ पे नंबर सीरीज दी गई है, इसमें आपको बताना है कि राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इस सीरीज को अगर आप देखोगे ना तो ये शुरू में आपको थोड़ा पजल कर सकती है, क्योंकि आप इसमें सिंपली एक मेथड लगाने लग जाओगे कि आप इसके बीच का डिफरेंस देखोगे, फिर उससे आपका यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा अटक जाएगा। इसमें हमें क्या देखना है, इस टाइप की जो सीरीज आ जाए उसमें देखिए जो जीरो है, ये जीरो कैसे बना है। मैं ये जीरो को ऐसे लिख दूँ वन क्यूब माइनस वन, ऐसे बना है, सॉरी हाँ ठीक लिखा मैंने, वन का क्यूब माइनस वन तो ज़ीरो आ जाएगा। फाइव कैसे आया है, फाइव आया है टू का cube minus three. Twenty two कैसे आया है, ट्वेंटी टू आया है थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन और माइनस फाइव, ठीक है। यानी कि इस शुरू में तो एक दो तीन इनका क्यूब ही होता रहता है और माइनस में एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह ऐसे होता चला जाता है। अब फिफ्टी सेवन कैसे आया है, फोर का क्यूब माइनस फोर का क्यूब माइनस सेवन, तो ऐसे सिक्सटी फोर जो ये फिफ्टी सेवन आया है। नेक्स्ट क्या आएगा, फाइव का क्यूब माइनस नाइन, यानी 125 में से 9 माइनस करेंगे तो 116 आ जाएगा, 116 इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ऐसे ही यही पैटर्न 205 पे फॉलो होगा। आप देख सकते हो 5 का क्यूब कितना होगा, 5 का क्यूब एक, सॉरी 5 का नहीं, यहाँ पे 6 का, मैं 5 का बोल गया, 5 का तो अभी हमने किया, 6 का क्यूब होगा 216 और उसमें से पिछली बार हमने माइनस किया 9, इस बार माइनस करेंगे 11, तो 216 में से 11 माइनस किया तो 205। बिल्कुल सेम पैटर्न फॉलो हो रहा है, ऐसे आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth question, in the given series find the number which is wrong. इस सीरीज में बताना है कि इनमें से कौन सा नंबर यहाँ पे रॉन्ग दिया गया है। तो इनका शुरू में आप डिफरेंस कीजिए, इनमें डिफरेंस कितना है उस हिसाब से हमें मालूम होगा कि ये सीरीज़ किस पैटर्न पे है, कौन सा नंबर इसमें रॉन्ग दिया गया है। तो देखिए जो 81 और 64 है यहाँ पे, इनके बीच कितना डिफरेंस है, 17 का। 64 और 49 के बीच है 15 का। यहाँ पे हमें थोड़ा रफली अंदाजा होगा कि दो दो का डिफरेंस यहाँ पे कम हो रहा है, पहले 17 का फिर 15 का, अब की बार 13 का आएगा। तो यहाँ पे अगर 13 का डिफरेंस होता तो ये कितना हो जाता, 36 हो जाता, 35 की जगह 36 हो जाता, ठीक है। अगर 36 में से यहाँ पे फिर 13 का डिफरेंस आया, आगे कितना का डिफरेंस आना था फिर 11 का, 36 में से 11 वो किया तो 25, हाँ ठीक हो गया। अब 25 और इसमें 16 में 9 का डिफरेंस आना था तो ये भी बिल्कुल सही हो गया। ऐसे पैटर्न फॉलो होता तो यहाँ पे 35 यानी गलत दिया गया है, 36 इसका राइट आंसर होगा। इसके अलावा इसको सोल्व करने का एक और तरीका है, वो इससे भी बिल्कुल सिंपल है। ये तो हमने किया इनका डिफरेंस करके, वो इससे बिल्कुल सिंपल है। कैसे देखिए, ये है 81 9 का स्क्वायर, 64 8 का स्क्वायर, 49 7 का स्क्वायर, 35 यहाँ पे 6 का स्क्वायर होना चाहिए था ऐसे ही, यहाँ पे 25 5 का स्क्वायर, ये 4 का स्क्वायर। तो सारे पैटर्न ऐसे 9 का स्क्वायर, 8 का स्क्वायर, 7 का स्क्वायर, 6 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर ऐसे होना चाहिए था। तो यहाँ पे 6 का स्क्वायर यानी 36 होना चाहिए था, तो 35 यहाँ पे रॉन्ग आंसर दिया गया है। दो मेथड मैंने आपको बताया इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव क्वेश्चन, बुहारने का संबंध डैश से उसी प्रकार से है जैसे धोने का संबंध साबुन से है, यानी कि sweep is related to dash as wash is to soap. तो जो बुहारते हैं वो हम किससे बुहारते हैं, झाड़ू से बुहारते हैं, और धोते हैं किससे धोते हैं, साबुन से। जैसे साबुन से हम कपड़ों को धोते हैं वैसे ही जो बुहारते हैं यानी कि हम स्वीपिंग जो करते हैं, झाड़ू लगाते हैं, वो झाड़ू से करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि झाड़ू यानी ब्रूम। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्पेलिंग. इनमें से हमें करेक्ट स्पेलिंग बतानी है कि इनमें सबसे करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है एडमिसिबल की। तो ये यहाँ पे आप इसको रीजनिंग का भी कह सकते हो या फिर इंग्लिश का भी क्वेश्चन इसको कह सकते हो। तो एडमिसिबल की करेक्ट स्पेलिंग क्या होगी ये आपको पता होनी चाहिए। मैं आपको बता देता हूँ एडमिसिबल की करेक्ट स्पेलिंग जो यहाँ पे दे रखी है वो दे रखी है ऑप्शन ए।
A D M I double S I B L E, यही एडमिसिबल की करेक्ट स्पेलिंग है। इसमें डबल एस होगा, ओनली एस एस डबल होगा, ना इसमें बी डबल होगा ना एल डबल होगा, कुछ भी इसमें डबल नहीं होगा, बस ओनली एस डबल होगा इसमें। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, हमारा सेवन्थ क्वेश्चन। अब सेवन्थ क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन से। तो इस क्वेश्चन को पढ़िए, हिंदी में क्वेश्चन यहाँ पे गलत दिया गया है तो आप इंग्लिश में पढ़िए इसको। A man and a woman are sitting in a room, man's mother in law and woman's mother in law are mother and daughter respectively, man is the dash of the woman. ये बताना कि मैन का उस वुमेन से क्या रिलेशन है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में मैं आपको सिंपली जो मेथड बताता हूँ वो यही कहता हूँ कि आप इसको अपने ऊपर अज्यूम करके चलो, और इससे आपको क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा जब आप अपने ऊपर इसको अज्यूम करके चलोगे ब्लड रिलेशंस वाले क्वेश्चन को। तो जैसे कि देखिए इसको करते हैं अब हम ऐसे ही, देखिए इन्होंने कह रखा है एक आदमी और एक औरत एक कमरे में बैठे हैं, ठीक है। अब कहता है मेंस मदर इन लॉ, यानी कि आदमी की जो मदर इन लॉ है, सास है, और जो उस औरत की मदर इन लॉ है, उस औरत की सास है, दोनों की दोनों मदर एंड डॉटर हैं, यानी कि ये दोनों के दोनों माँ और बेटी हैं क्रमशः रेस्पेक्टिवली। तो ये पूछा है कि man is the dash of the woman, उस आदमी का उस औरत से क्या संबंध है। तो आप यहाँ पे जो एक चीज़ आ रही है, जो man's mother in law and women's mother in law दोनों की दोनों मदर और डॉटर हैं रेस्पेक्टिवली। तो आप ये जो मदर और डॉटर हैं उनको खुद के ऊपर मान के चलो। मान लिया दोनों मदर और डॉटर कौन है, आपकी माँ और आपकी नानी है, यानी कि मदर हो गई आपकी नानी और डॉटर हो गई आपकी माँ, ऐसे आपने मान के चला इस क्वेश्चन में। अब देखिए जो मदर है आप, यानी कि आपकी नानी है और आपकी नानी की बेटी आपकी माँ है। अब जो आपकी नानी है वो किसकी मदर इन लॉ है, उस आदमी की मदर इन लॉ, और आपकी नानी किसकी मदर इन लॉ होगी, आपके फादर की, यानी कि वो मैन कौन हो गया, आपका फादर हो गया। ऐसे ही आप, आपकी जो माँ है, यानी कि यहाँ पे डॉटर जो है वो किसकी मदर, मदर इन लॉ होगी, जो, जो उस औरत है, कौन सी औरत की मदर इन लॉ होगी, वो होगी आपकी वाइफ की मदर इन लॉ। तो यानी वो वुमेन कौन होगी, आपकी वाइफ। आदमी हो गया आपका फादर, वो वुमेन हो गई आपकी वाइफ। तो उन दोनों में क्या रिलेशन होगा, आपका फादर क्या होगा, आपकी वुमेन का फादर इन लॉ होगा। तो ऐसे ही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का, man is the dash of the woman, man is the father in law of the woman. ऐसे बहुत आसान क्वेश्चन बन जाते हैं जब आप अपने ऊपर इसको अप्लाई करके सोल्व करते हो ब्लड रिलेशन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एट्थ क्वेश्चन, बारह मिनट एवं एक घंटा में क्या अनुपात होगा, बारह मिनट और एक घंटे में क्या अनुपात होगा। तो ये लिखा मैंने बारह मिनट, बारह मिनट, ये लिखा अनुपात में एक घंटा। अब एक घंटा दोनों के दोनों को हम समान करके चलेंगे यहाँ पे, चाहे तो मिनट को घंटों में बदल लो या फिर घंटे को मिनट में बदल लो। अब घंटे को ही मिनट में बदल लेते हैं हम, ठीक है। तो जैसे बारह मिनट है यहाँ पे और एक घंटा था अनुपात में, तो एक घंटे में कितनी मिनट होंगी, साठ मिनट होंगी। तो अब इनका अनुपात निकाल लो आप, बारह एकम बारह, बारह पंजे साठ, तो इनका अनुपात होगा एक अनुपात पाँच। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक बटे पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन, मंद का संबंध डैश से उसी प्रकार है जैसे तेज, तेज का संबंध डैश से है। इंग्लिश में पढ़िए, यहाँ पे फिर गलती दे रखी है इन्होंने हिंदी में, इंग्लिश में है dull is to dash as intelligent is to clever, यानी कि तेज का संबंध किससे है? चालाक से। इंटेलिजेंट का संबंध है क्लेवर से, ऐसे डल का संबंध किससे होगा? फुलिश से होगा। तो आसानी है बहुत। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेंथ क्वेश्चन, यदि आउट को, आउट का कोड ये दिया जाता है, आउट का कोड ये दिया जाता है, तो हमें बताना है कि I N का नया कोड क्या होगा। तो आप देखिए आउट, आउट का आपको पता है ओ की, ओ का जो आपका अल्फ़ाबेटिक न्यूमरिक वैल्यू होती है ओ की कितने नंबर पे आता है? पंद्रह नंबर पे। यू इक्कीस नंबर पे आता है और टी, टी ट्वेंटी नंबर पे आता है। तो देखिए आपका यही पैटर्न यहाँ पे लिख रखा है, पंद्रह, इक्कीस और बीस ऐसे लिख रखा है ना। तो ऐसे ही सिंपली आपको I N के लिए लिख देना है। आई, आई कितने नंबर पे आता है? आई आता है नौ नंबर पे, और एन कितने पे आता है? चौदह नंबर पे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ सौ चौदह। ऐसे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या आपको अल्फ़ाबेटिक नंबर ऐसे मुजबानी याद है? अगर कोई आपसे पूछे कि ओ का नंबर क्या होगा, टी का नंबर क्या होगा, एस का नंबर क्या होगा, ई, के का नंबर क्या होगा, आई का नंबर क्या होगा, तो आपको याद होने चाहिए ऑटोमेटिकली। मुझे तो याद है, आपको बताइए कि आपको याद है या नहीं। अगर नहीं आपको याद होंगे तो उनकी भी मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, अल्फ़ाबेट को कैसे याद किया जाता है वो मैं ट्रिक बता दूंगा। तो इसलिए मुझे आपका कमेंट जानना है कि आपको पता है या नहीं। अगर आपको पता होगा तो ठीक है, नहीं पता होगा तो मैं उसकी एक अच्छी सी ट्रिक बताऊँगा आपको, जिन ट्रिक से मैंने याद किया और मैं ज़िंदगी में कभी नहीं बोलता इनको। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, इलेवेंथ क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के कौन से शहर में हाल ही में उजाला राष्ट्रीय लेड कार्यक्रम शुरू हुआ है? तो ये क्वेश्चन करंट अफेयर से है और जो ये आपका क्वेश्चन पेपर है, मॉक टेस्ट है, ये काफ़ी पुराना है, दो तीन साल पुराना है। तो इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे एग्जाम में आ नहीं सकता है। तो देख सकते हो आप यहाँ पे आगे ये ग्यारह से शुरू हो गया आपके GK के क्वेश्चन, दस क्वेश्चन आए आपके यहाँ पे रीजनिंग के, अब ग्यारह से आपके पच्चीस तक चलेंगे GK के, यानी पंद्रह, लगभग पंद्रह क्वेश्चन आपके एटलीस्ट यहाँ पे GK के आते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं, ट्वेल्व क्वेश्चन, ये था current affairs. Eleventh question, next question है भीतरकनिका अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये आपके वन अभ्यारण्य, नेशनल पार्क की काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनका टॉपिक मैं आपको करवा दूंगा, तो आप चिंता मत कीजिए। आपका जो टॉपिक वाइज वीडियो आ रही हैं वो आती रहेंगी, उनमें मैं इन टॉपिक को कवर कराता चलूँगा। कुछ टॉपिक मैं कवर भी करा चुका हूँ, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो जो जो आपके वहाँ पे अपलोड किए गए हैं। करंट अफेयर्स भी मैं वहाँ पे डाल रहा हूँ अब डेली डेली मॉर्निंग में एक करंट अफेयर की वीडियो आ रही है। तो भीतरकनिका जो अभ्यारण्य है वो है उड़ीसा में, उड़ीसा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टींथ क्वेश्चन, सामान्य श्रेणी के आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लिए कौन से राज्य ने हाल ही में दस प्रतिशत आरक्षण की घोषणा दे, आरक्षण देने की घोषणा की है? तो ये भी आपका करंट अफेयर्स से क्वेश्चन है, तो इसको भी हम यहाँ पे नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन्थ क्वेश्चन, भारत और चीनी गणराज्य के बीच प्रभावशाली सीमा कौन सी है? तो भारत और चीनी राज्य के बीच प्रभावशाली सीमा कौन सी है? आपको पता है एक तो मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में है, तो मैकमोहन तो आपको इसमें नहीं दिखा मिलेगा, नहीं मिल रहा तो आप क्या करोगे, नन ऑफ the above लगा के आ जाओगे आप, और आपका आंसर यहाँ पे गलत हो जाएगा।
क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि आपको मोटा तौर पर नॉलेज यहाँ पे मालूम है, थोड़ा सा और इन्होंने इसको थोड़ा सा मुश्किल बना दिया क्वेश्चन को, क्योंकि जैसे एलओसी आपने देखा तो आप सोचो ये तो भारत और पाकिस्तान के बीच में, बिल्कुल सही सोचा आपने। एलओजी, एलओजी नाम की तो आपने कोई रेखा सुनी ही नहीं होगी, ना ही आपने, हो सकता है एलएसी किसी ने सुनी हो तो वो इस आंसर को बिल्कुल इस क्वेश्चन का सही आंसर लगा देगा, जिसने इसके बारे में नहीं सुना वो इसका गलत आंसर लगा के आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा option B, LAC. Bharat और चीन के बीच में एलएसी भी एक रेखा है। एलएसी की फुल फॉर्म होती है line of actual control, LOC की फुल फॉर्म होती है line of control, LAC की फुल फॉर्म होती है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ये भी भारत और चीन के बीच में एक रेखा है, line of actual control. Next question है फिफ्टींथ क्वेश्चन, कच्छ का रण उत्तर पश्चिमी गुजरात और खालिस्तान डैश की सीमा से लगे सिंध प्रांत में स्थित है। कच्छ का रण गुजरात और किसकी सीमा से लगे सिंध प्रांत में स्थित है? तो जो कच्छ का रण लगता है इनमें से कौन से देश से लगता है? गुजरात के साथ, तो गुजरात में है, तो किस देश से लगता है गुजरात के अलावा, भारत के अलावा? तो वो लगता है पाकिस्तान ऑप्शन दिया है, बांग्लादेश दिया है, नेपाल दिया है, अफगानिस्तान दिया है। अब आपको पता है गुजरात, यार गुजरात के साथ बांग्लादेश का रिलेशन तो होगा ही नहीं। अगर आपको थोड़ी भी मैप की नॉलेज है तो आप इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर दोगे। बांग्लादेश यहाँ पे आंसर नहीं होगा, नेपाल बहुत दूर है गुजरात से, ये भी नहीं होगा, अफगानिस्तान भी बहुत दूर है, ये भी नहीं होगा। तो सीधी सी बात है पाकिस्तान साथ में लगता है, पाकिस्तान इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे सेवेंटी, सेवनटीन नहीं सिक्सटीन क्वेश्चन, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो गुप्त वंश का संस्थापक कौन था इनमें से? चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त वंश का संस्थापक था। गुप्त वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम। और चंद्रगुप्त द्वितीय है जो, उसके बारे में आपको पता होगा, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन्थ क्वेश्चन, पाषाण युग के लोगों का पहला पालतू पशु कौन था? तो जो पाषाण युग के लोग थे उन्होंने पहला अपना पालतू पशु बनाया था कुत्ते को, तो कुत्ता उनका पहला पालतू पशु था। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन परमवीर चक्र शौर्य पुरस्कार पाने वाले प्रथम व्यक्ति थे? Who of the following was the first recipient of the Paramvir Chakra gallantry award? जो परमवीर चक्र सबसे पहला किन्हें मिला था? सबसे पहला परमवीर चक्र मिला था आपका इनमें से मेजर सोमनाथ शर्मा को। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, मेजर सोमनाथ शर्मा को सबसे पहले परमवीर चक्र मिला था। और ये इनको कब मिला था? मरणोपरांत मिला था। ये जो चक्कर है ये सेना में जो आपकी तीनों सेनाएँ होती हैं या फिर पैरामिलिट्रीज होती हैं, टेरिटोरियल आर्मी होती है, उनमें जो उत्कृष्ट योगदान करता है, बहुत बढ़ चढ़कर बहुत बहादुरी वाला योगदान करता है, उनको मिलता है। और ज़्यादातर जो इनमें लोग होते हैं वो मरणोपरांत ही मिलते हैं इनको पुरस्कार परमवीर चक्र। बहुत ही कुछ, बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनको जिंदा रहते हुए पुरस्कार मिले हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा major Somnath Sharma. Next question है, द लैंड ऑफ केक्स के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो ये आ गया आपका भौगोलिक उपनाम से क्वेश्चन, और भौगोलिक उपनाम के भी वीडियो मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुका हूँ। तो अगर आपने नहीं देखी है तो अभी चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको GK टॉपिक वाइज के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी मिलेगी, उसमें सारी आपकी जो टॉपिक वाइज वीडियो है उसमें आपको एक वीडियो मिलेगी भौगोलिक उपनाम के नाम से, उसको देख लेना। तो द लैंड ऑफ केक्स मैं बता देता हूँ, द लैंड ऑफ केक्स के नाम से जाना जाता है स्कॉटलैंड को, Scotland the land of cakes. Next है एटीएम, ये फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। अब हर बार आता है फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन, तो एटीएम की फुल फॉर्म क्या होगी? फुल फॉर्म भी मैं आपके लिए Top 150 plus full form की वीडियो ला चुका हूँ ऑलरेडी, तो उनको भी आप प्लेलिस्ट में जाके विजिट करिए या फिर आपको मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप उसको देख सकते हैं। तो एटीएम की फुल फॉर्म होगी automated teller machine, automated teller machine. इनमें से देखिए ए ऑप्शन यहाँ पे गलत दिया गया है, टालिंग मशीन दे रखा है, सी ऑप्शन भी गलत दिया है, टो, टोटलिंग मशीन दे रखा है, डी ऑप्शन भी गलत दिया है, ट्रांसैक्शन ऑफ मनी दे रखा है, तो ये गलत हो गए। अब जो बी ऑप्शन है ना उसमें भी थोड़ी सी मिस्टेक कर रखी है उन्होंने, टेलर मशीन ये तो ठीक है, तो ये मैं आपको बताना चाहूँ ये ऑटोमेटिक नहीं होता, ये होता है ऑटोमेटेड, ऑटोमेटेड टेलर मशीन। तो ये आप यहाँ से थोड़ा सा इसको सुधार लेना, समझ जाना यहाँ पे इनकी गलती है थोड़ी सी ऑटोमेटिक, लेकिन अगर आपको ऐसा मिले तो आप बी ऑप्शन ही यहाँ पे लगा के आओगे राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन क्वेश्चन, कौन सा क्षेत्र नदियों की भूमि कहलाता है? सॉरी, फिर इन्होंने गलत दे दिया यहाँ पे हिंदी में, इंग्लिश में पढ़िए, which region is often called the land of five rivers, यानी कि पांच राज्यों की भूमि, पांच नदियों, सॉरी पांच नदियों की भूमि किस राज्य को कहा जाता है? तो हिंदी में ये क्वेश्चन गलत दे रखा है इन्होंने, पांच नदियों की भूमि कहा जाता है पंजाब को, पंजाब का नाम ही पांच नदियों की भूमि पड़ा है, पांच पंज ऐसे। नेक्स्ट है twenty two question, to kill a mockingbird, to kill a mockingbird नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो ये किताब थी to kill a mockingbird, ये लिखी थी हार्पर ली ने, हार्पर ली ने ये किताब लिखी थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, अर्जेंटीना की राजधानी क्या है? तो अर्जेंटीना की राजधानी क्या है? अब राजधानी से भी आपके कैपिटल और करेंसी से भी बहुत जो क्वेश्चंस हैं हर बार एग्जाम में आते हैं, तो उनको भी आपको ज़रूर करना है। और मैं Unacademy पे आपके लिए इनकी वीडियो लेकर आया हूँ। Unacademy पे मैंने एक कोर्स डाल दिया है आपके लिए कैपिटल और करेंसी का, जिसमें मैंने सारी कैपिटल और करेंसी आपको ट्रिक के माध्यम से याद करवाई है। इंपॉर्टेंट देशों की, लगभग सत्तर देशों की करेंसी और कैपिटल मैं वहाँ पे करवा चुका हूँ। तो आप Unacademy पे ज़रूर देख लेना वो कोर्स मेरा, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। पांच लेसन वहाँ पे टोटल डाले गए हैं, उसके ट्रिक के माध्यम से आपको उनमें याद करवाया गया है। और मैं बताना चाहूँ आपको यूट्यूब पे मैं कोशिश करूँगा अगर टाइम मिला तो यूट्यूब पे भी डाल दूँ उसको, लेकिन आपके और बहुत सारे टॉपिक रहते हैं अभी करवाने जो, तो इसलिए यहाँ पे टाइम की कमी है, क्योंकि चार पांच वीडियो में वो आपके यहाँ पे करवाई हो सकेंगे। यहाँ पे अगर मैं यूट्यूब पे करवाना चाहूँगा उनको तो चार पांच वीडियो लगेंगी, इससे आपकी और जो टॉपिक बचते हैं वो, वो रह जाएंगे यार। फिर तो आप थोड़ा सा कोऑपरेट करके Unacademy पे विजिट कर लेना। आपको तो बस वीडियो देखनी है, अपना नॉलेज बूस्ट करनी है, तो आप कहीं से भी कर सकते हो, चाहे वो यूट्यूब या फिर Unacademy, वहाँ से आप देख लेना इसकी। मैं बता दूं आपको अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस एयर्स, इसको ब्यूनस आयर्स के नाम से भी बोला जाता है, ब्यूनस आयर्स है अर्जेंटीना की राजधानी।
Next question twenty fourth question, Nandlal Bose, Manjita Bawa और तेब मेहता, इनका संबंध किससे है? ये शास्त्रीय गायक हैं या फिर अंग्रेजी कवि हैं या फिर छाया चित्रकार हैं या फिर चित्रकार हैं? तो हम बता दूं ये चित्रकार हैं, इनका संबंध है पेंटिंग से, ये सारे के सारे पेंटर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा युद्ध नृत्य है? इनमें से कौन सा युद्ध नृत्य है? ये 25 क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूँ। इसका क्वेश्चन आपको कमेंट सेक्शन में देना है। कमेंट सेक्शन में अपना इसके बारे में आंसर कीजिए और जितना आपको इसके बारे में पता है डिटेल में लिखिए। डिटेल में लिखने का बेनिफिट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो आप डिटेल में क्वेश्चन को लिखा करो, उसके आंसर को। इसका क्वेश्चन का आंसर क्या होगा अभी कमेंट कीजिए, नीचे लिखिए। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए यहाँ पे। फिर इसका जो आंसर है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। जब भी मैं नेक्स्ट कोई ऑफिशियल मॉक टेस्ट सोल्व करके आपके लिए वीडियो डालूंगा उसमें इसका राइट आंसर आपको बता दूंगा, या फिर टेलीग्राम पे आपका मैं इसका राइट आंसर बता दूंगा आपको। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। सारे के सारे हमने क्वेश्चंस यहाँ पे कवर किए हैं आज में। जो ऑफिशियल मॉक टेस्ट था उसमें जनरल नॉलेज के जितने भी क्वेश्चंस थे सारे हमने कवर कर लिए हैं। अगर वीडियो दिल से आपको अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और अगर फ्यूचर में ऐसे वीडियो पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। अगर पीडीएफ पाना चाहते हो तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना और मुझे अनअकैडमी पर फॉलो जरूर करना। ओके फ्रेंड्स, बाय, फिर मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए कमेंट करके बता देना कि आपको कौन सा टॉपिक नेक्स्ट चाहिए। Okay bye.